सही खेल गई The Kerala Story.
अब तसल्ली हुई ना Pandey जी,
अरे तसल्ली की क्या बात करते हो शर्मा जी, जितना इसको कमाना चाहिए था उससे कहीं ज्यादा ये यश और कीर्ति दोनों कमा रही है। भाई बिना गाजे बाजे, बिना पीआर, सिर्फ सोशल मीडिया पर वर्ड ऑफ माउथ सहित 35 करोड़ कमाना, वो भी ओपनिंग वीकेंड में, कोई मजाक नहीं है भैया।
लेकिन क्रेडिट किसको दीजिएगा इस बात का आप?
अरे और किसको देंगे, लिबरलों को ही तो देंगे। परंतु एक और बात है जिसके लिए फिल्म देखना केवल एक विकल्प नहीं, एक नैतिक जिम्मेदारी भी बनती है, विशेषकर उन अभिभावकों के लिए जिनकी पुत्रियों की आयु 15 वर्ष से ऊपर की है।
एकदम सही बात कहे हैं Pandey जी। जैसे ब्रेन वॉशिंग को दिखाया है ना इस फिल्म में, कई लोगों का आंख मतलब खोल के रख दिया है इस टॉपिक पे। लेकिन इन सब पे चर्चा करेंगे। नमस्कार, स्वागत है the Pandey and Sharma show में।
जहां होती है राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं मनोरंजक बकैती, वो भी यूपी बिहार के विशुद्ध चटकारों सहित मात्र 4 से 5 मिनट में। तो स्टार्ट करते हैं बिना लाग लपेट के। अब जब बात किशोरियों पर उठाई गई है तो शर्मा जी ये भी बताइए कि इस फिल्म में ब्रेन वॉशिंग का किस प्रकार से चित्रण किया गया।
ब्रेन वॉशिंग इतना घटिया और घिनौना चीज है Pandey जी कि सोचने की शक्ति को खत्म कर देता है। वो एक जिंदा मनुष्य को लाश बना देता है। और यही कारण, यही चित्रण इस फिल्म को अनोखा बनाती है और हम जैसे लोगों को, आप जैसे लोगों को ये नैतिक जिम्मेदारी देती है कि हमारे घर में या आपके घर में अगर कोई पंद्रह साल से अधिक आयु की युवतियां हैं तो उन्हें ये फिल्म दिखाएं और समझाएं कि कैसे धर्म के नाम पे, कैसे धर्मांतरण के नाम पे किस किस तरह के घिनौने खेल होते हैं। यही बात इस पे चित्रित की गई है। लेकिन इस सब से परे हमको ये समझ में नहीं आ रहा है Pandey जी, ये कौन चमकटिए लोग हैं जो इस फिल्म को भी प्रोपेगेंडा बता रहे हैं।
अरे बबुआ, हम तुम्हारी समस्या समझाते हैं। ये वही लोग हैं जो ऐलान कुर्दी का पोस्ट डाल डाल के पूरा सोशल मीडिया फुकवा दिए थे। ये वही लोग हैं जो नादिया मुराद के समर्थन में जाने कितने पोस्ट डालते थे सोशल मीडिया पर। पर जब यही समस्या भारत में उत्पन्न होती है तो उसे संघवाद और प्रोपेगेंडावाद बताकर हंसी में उड़ा देते हैं, एजेंडावाद बताने लगते हैं।
अरे संघवाद छोड़िए Pandey जी, इस फिल्म में जैसे कम्युनिस्टों को झकझोर के रख दिया है ना। एक सीन वो याद है ना, वो क्षण जो आता है जहाँ वो क्या नाम है उस कैरेक्टर का, गीता, गीतांजलि, एग्जैक्टली उसी जब वो आती है और अपने पिता से पूछती है कि पिताजी आप तो बहुत बड़ी नैतिकता की पाठ पढ़ाते थे हमको, लेकिन एक पॉइंट भी आपने कभी हमको अपने धर्म से नहीं जोड़ा, कभी धर्म के बारे में नहीं बताया, सनातन संस्कृति के बारे में नहीं बताया।
गीतांजलि,
और वो पॉइंट जो था उस सीन में जिस तरह से कम्युनिस्टों को तमाचा मारा है, वो ऐसा तमाचा हमको लगता है इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में आज तक कभी कम्युनिस्टों को नहीं दिया गया होगा।
कहीं इसीलिए तो वामपंथी नहीं पगलाए हुए हैं।
अरे इसलिए ही तो पगलाए हुए देख नहीं रहे हैं। केरला में इसको मल्टीप्लेक्स में प्रदर्शित होने से रोक दिए हैं, तमिलनाडु में अघोषित रूप से इसको प्रतिबंधित कर दिया गया है। अब क्या इनके प्रोपेगेंडा पे हम बात करें?
अरे भैया भूल रहे हैं कि वहां पर किसका प्रशासन है, स्टालिन सरकार है भैया। उनके लिए तो बहुत बड़े बड़े काम मौजूद है, चाहे मनीष कश्यप जैसे पत्रकार पे रासुका लगवाना हो या फिर हिंदू मंदिरों को तोड़वाना हो। भाई The Kerala Story जैसे सच को बचाने के लिए उनके पास कहां से टाइम होगा,
इतना भी सच नहीं बोलना था Pandey जी। खैर लेकिन छोड़िए, हंसी मजाक का मुद्दा नहीं है, ये बात काफी गंभीर है, क्योंकि ये समस्या केवल हिंदू लड़की की नहीं है, ये समस्या केवल केरला की नहीं है, ये समस्या केवल भारत की नहीं है, ये पूरे वैश्विक समस्या है।
जिसको दबाने और कुचलने का प्रयास बहुत जोरों शोरों से चल रहा है और जिसका उदाहरण आप केरल और तमिलनाडु में देख ही सकते हो। परंतु जैसे हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था, जनता को मूर्ख मत समझिए, जागृत हो रहे हैं।
बिल्कुल सही कहे Pandey जी, आप जागृत होने भी चाहिए आज के युवा युवती इस मुद्दे पे, क्योंकि ये समस्या काफी गंभीर है और इस समस्या का निदान तभी हो सकता है जब हम इन समस्या के मूल में जाकर इस समस्या को समझें। बाकी आपके इन समस्याओं पर क्या विचार है कमेंट सेक्शन में अवश्य साझा करें।
और भूले से भी इस फिल्म को मिस ना करें, क्योंकि ये एक विकल्प नहीं, हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि इस फिल्म को देखें और इसके माध्यम से सभी को जागृत कराएं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद।